अगर आज के समय में देखा जाये तो दानतों में कीडे लगने और सड़ने के समस्या कॉमन है जिस तरही का खाना हम खाते हैं जिस तरही के लाइफ्स्टैल है हम खाने के बाद दानतों का कुछ खास ध्यान नहीं रखते दांतों में फसा रह गया खाना इन्हें सड़ा देता है और फिर ये पैनफुल हो जाते हैं दांतों से रिलेटिड इलाज बहुत महंगे भी होते हैं इसके लिए लोगों का डेंटिस्ट के पास जाना लगा रहता है काफी सारी सावधानियों के बाद ही दांतों को साफ और सही रखा जा सकता है लेकिन ऐसा हो नहीं पाता है कि हम दांतों के लिए हर रूल फोलो कर पाएं तो आज किस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं ऐसी ही एक ट्रिक जिससे घर पर ही आप अपने दांत का कीड़ मिंटों में निकाल सकते हैं और ये ना तो महंगा होगा और ना ही बहुत मुश्के सबसे पहले तो आपको बता दे कि हम सभी के मुह में बैक्टिरिया होते हैं हमारे खाने पीने शामान में यदि सक्कर है तो मुह में रहने वाले बैक्टिरिया जल्द इस सक्कर को एसिड में बदलना शुरू कर देते हैं और साथ ही फुजिन के कण भी एसीड में बदल जाते हैं दान्त का मजबूत इनेमल इस ऐसीड को दान्त की देख भाल करता है लेकिन अगर किसी वजह से दान्त का ये इनेमल कमजोर हो जाता है तो एसीड धीरे धीरे दान्त को अंदर तक खोकला करना शुरू कर देता है फिर उपर से केवल सोटा सा काला बिंदू दिखाई लेकिन उसके बाद भी यहू सबस्कता है कि दाउतं अंदर से ज्यादा खराब हो गया हो तो ऐसे में अब आपको अपने दाउतों को सही करने के लिए अपने एक्सपट्स के पास जोवड़ सलहां लिनीं चाहिए क्योंकि एक्सपर्ट्स ही आपको बहतर तरीके से बता सकते हैं कि अकिरकार किस तरीके से आप अपने को खराब होने से बचा सकते हैं कि एक क्योरेन हेल डेक्स से रिजवान खान की रिपोर्ट